उपेंद्र कुशवाहा ने आज प्रेस वार्ता बुलाई है और उसके बाद जैसा कि हिस्सा बखरा के लिए उन्होंने पहले ही इशारा कर दिया था, अब महापंचायत बुलाने वाले हैं। महापंचायत से पहले आप जानते हैं कि अपना अपना एविडेंस, अपना अपना कागज़ पत्र दिखाना होता है। उन सारे कागज़ पत्र का जुगाड़ कहीं ना कहीं उपेंद्र कुशवाहा ने कर लिया है और उपेंद्र कुशवाहा पूरी मजबूती के साथ आज मीडिया के सामने सभी बातें रखेंगे। आपको बता दें कि उपेंद्र कुशवाहा और नीतीश कुमार का ये रिश्ता कोई नया नहीं है, पुराने रिश्ते हैं और आप जानते हैं कि जब एक साथ बहुत लोग चलते हैं तो बहुत तरह की बातें होती हैं जिसको लेकर के समय समय पर खटास भी आती है। इस बार खटास कुछ ज़्यादा ही हो गई है और ये खटास दो साल से भी कम वक्त में हुई है। हालांकि Bihar की राजनीति को लेकर के जिस तरह की बातें चल रही हैं वो साफ इशारा कर रही हैं कि कहीं ना कहीं अब बड़ा खेल होगा, लेकिन इस खेल से पहले एक बड़ा खेल हो गया है और खेल को भंडोल करने का उपेंद्र कुशवाहा ने पूरा पूरा इंतजाम कर लिया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नीतीश कुमार के एक एक गुप्त जो बातें हैं उसका कहीं ना कहीं सारा कागज़ पत्तर इकट्ठा कर लिया है और उनकी पूरी टीम लगी हुई है इस काम में कि नीतीश कुमार ने कब क्या कहा, किस तरह से कहा। उसके साथ साथ आपको बता दें कि वर्तमान जो बदली हुई परिस्थिति है उसमें नीतीश कुमार अगर हिस्सेदारी नहीं देते हैं उपेंद्र कुशवाहा को तो क्या होगा। सारा कागज पत्र कहीं ना कहीं 2022 से लेकर के 2009 तक का जुटा करके उपेंद्र कुशवाहा ने रखा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि उमेश कुशवाहा ने बहुत सारी बातें कही थी और ये कहा था कि नीतीश कुमार के कारण ही उनकी राजनीति चली और नीतीश कुमार ने ही उन्हें समय समय पर कई सदनों का में भेजा और उसका वो कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि सिला नहीं दिए और बदले में वो हिस्सा बखरा मांग रहे हैं। आपको बता दें कि इस पूरी कहानी का एक नया ट्विस्ट आने वाला है जब उपेंद्र कुशवाहा प्रेस वार्ता करेंगे। इससे पहले उपेंद्र कुशवाहा के विरुद्ध कई प्रेस वार्ता हो चुका है। आपको याद होगा किस तरह से प्रदीप मिश्रा ने और नागमणि बैठ करके उपेंद्र कुशवाहा का पर्चा लीक कर रहे थे। आज उपेंद्र कुशवाहा को मौका मिला है और उपेंद्र कुशवाहा आज पूरी मजबूती के साथ, पूरी तैयारी के साथ प्रेस वार्ता करने जा रहे हैं। और इस प्रेस वार्ता से पहले हमें जो जानकारी मिल रही है उसके हिसाब से उपेंद्र कुशवाहा आज नीतीश कुमार के पुराने कागज़ों को लेकर के बैठेंगे और एक एक चीज़ का खुलासा करेंगे। इन सारी चीज़ों को लेकर के एक बात तो तय मानी जा रही है कि अब ये मामला बदल गया है और दोनों के बीच में किसी भी तरह का कोई समझौता नहीं हो सकता है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार ने भी 2024 और 25 में मन बना लिया है भारतीय जनता पार्टी को कहीं ना कहीं जवाब देने के लिए। इस पूरी कहानी में क्या ट्विस्ट आता है ये तो देखने वाली बात होगी जब उपेंद्र कुशवाहा प्रेस वार्ता करके निकलेंगे। लेकिन इतना तय मान के चलिए कि इस प्रेस वार्ता में उपेंद्र कुशवाहा कई ऐसे कागजात पेश करने वाले हैं जो कागजात कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को परेशान कर सकते हैं। कई ऐसी पुरानी बातें हैं जिसको लेकर के खुलासा होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। इन सारी कहानियों को लेकर हमारी पूरी नज़र बनी हुई है। जैसे ही प्रेस वार्ता करेंगे हम फिर आपसे जुड़ेंगे, लेकिन उससे पहले हमने आपको बता दिया कि प्रेस वार्ता का मेन मुद्दा क्या होगा और कई ऐसे पुराने कागज पत्तर हैं जिसको लेकर के उपेंद्र कुशवाहा बैठे हुए हैं, जिससे वो अपना हिस्सा बखरा महापंचायत से पहले मांगने की तैयारी शुरू कर चुके हैं। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। तुरंत जैसे ही प्रेस वार्ता होती है हम आपसे फिर जुड़ते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।